एक जवान अपने देश के लिए किस हद तक लड़ सकता है, कौन से टॉर्चर से गुजर सकता है, ये शब्दों में बताना बहुत ही डिफिकल्ट है। आज की ऐसी ही कहानी है Rescue Dawn. कहानी है उन्नीस सौ पैंसठ की, जब यू एस वियतनाम को मदद करने के लिए अपने सेना को भेज रहा था। इसी में अमेरिका के एक नेवी शिप को देखते हैं जहां पे काफ़ी सारे जवान वियतनाम के लिए जा रहे होते हैं और इसी में हम डैंगलर को देखते हैं जो पायलट होता है और इस पूरे मिशन का लीडर था। अब यहाँ पे मीटिंग चल रही थी जहाँ पे डैंगलर का सीनियर एक सीक्रेट मिशन के बारे में इन्हें बताते हुए कहता है कि तुम सबको वियतनाम के उत्तरी इलाके में जाकर दुश्मनों के अड्डे पर अटैक करना है ताकि उनके सारे सप्लाई खत्म हो जाए। अब इनके जाने का समय आता है और ये लोग एक दूसरे को गुड बाय करते हुए निकल जाते हैं। हम डैंगलर को देखते हैं जो अपने फाइटर जेट के स्क्वाड के साथ लाओस शहर में जाता है और वहाँ काफी जगहों पे बॉम्ब फेंकने लगता है, लेकिन दुश्मन इनके जेट्स को देख लेते हैं और डैंगलर के जेट पर पूरा हमला कर देते हैं और देखते ही देखते डैंगलर का प्लेन क्रैश होने लगता है। लेकिन वो कैसे तैसे खुद को बचाता है, लेकिन अब वो दुश्मनों के अड्डे पर था जहाँ पे बचना काफी मुश्किल था। लेकिन तभी उसे ढूंढते हुए वियतनामी सोल्जर आते हैं, जिसके कारण डैंगलर पास के ही जंगल में छुपने जाता है। वियतनाम के सोल्जर इसे ढूंढकर वहां से चले जाते हैं। डैंगलर अपने रेडियो को वहीं पे छोड़कर आगे बढ़ता है। उसके दिमाग में काफी चीजें चल रही थी कि अब वो यहाँ पे अकेला है, यहाँ से कैसे भी उसे निकलना था। खैर अब अगले दिन डैंगलर को ही ढूंढने के लिए यू एस हेलीकॉप्टर वहां पे आता है, जिसे देखकर वो काफी खुश होता है और सिग्नल देने लगता है। लेकिन तभी वहां पर कुछ लोकल लोग उसे दिखाई देते हैं, जिनके कारण वो छुपते हुए एक ऊंची जगह पर चला जाता है और एक छोटे मिरर से पायलट का ध्यान अपनी तरफ खींचने लगता है। लेकिन तब तक काफी देर हो गई थी, वो हेलीकॉप्टर वहां से दूर जा चुका था। अब निराश होकर डैंगलर नीचे आता है और एक नदी के यहाँ पे आकर पानी पीने लगता है। लेकिन तभी वियतनाम के जो आदिवासी सोल्जर होते हैं वो आकर डैंगलर को पकड़ लेते हैं, जिसके बाद उसे जंगल के बीचों बीच उनके गांव में लाया जाता है। डैंगलर बेचारा काफी कंफ्यूज था, हर एक को हेलो कर रहा था, लेकिन वहां जाने के बाद उसे जमीन पर बांध कर रखा जाता है। इतनी बड़ी कड़कती धूप में वो वहीं पर पड़ा हुआ था। वो बताने लगता है कि मुझे बाथरूम जाना है, प्लीज मुझे खोलो। लेकिन यहाँ के लोग अमेरिकन पे बहुत ज्यादा गुस्सा थे, इसीलिए उसकी कोई भी बात मानी नहीं जाती और यहाँ पे किसी को इंग्लिश समझ में भी नहीं आ रही थी। अब पूरे दो दिन हो गए थे, खाना पीना ना होने के कारण वो बेहोश होने लगता है। लेकिन जब उसकी आंख खुलती है तब वो देखता है एक लड़का एक कीड़ा लेकर उसे काफी सता रहा था कि इसी हालत में उसका पूरा दिन बीत जाता है। अब अगले दिन ये सोल्जर्स डैंगलर को वहां से लेकर जाते हैं, जहाँ पे काफी चलने के बाद ये लोग आराम करने के लिए एक जगह रुकते हैं। लेकिन तभी एक हेलीकॉप्टर वापस से उसे ढूंढते हुए यहाँ पे आता है। ये देख ये लोग झाड़ियों में छुप जाते हैं। पता अब इन्हें लगता है कि डैंगलर ने ही किसी तरह का सिग्नल दिया होगा, इसीलिए इन सोल्जर का लीडर उसके ऊपर काफ़ी गुस्सा हो जाता है और उसे पेड़ से बांधकर उसके आसपास पूरा गोलियां चलाने लगता है। लेकिन वो लीडर डैंगलर को और टॉर्चर करने के लिए उसके पास आता है और कान के साइड में ही जोर से शूट कर देता है, जिसके कारण डैंगलर के कान थोड़े डैमेज हो जाते हैं। जिसके बाद ये लोग डैंगलर को अब वियतनामी के उस एरिया के गवर्नर के पास लेकर आते हैं, जिसे इंग्लिश समझ में आ रही थी और वो डैंगलर से काफी अच्छे से बात करता है। अब डैंगलर यहाँ पे अपनी आइडेंटिटी छुपाने के लिए उसे कहता है कि मैं जर्मन हूँ, लेकिन वो आदमी डैंगलर का झूठ पकड़ लेता है। इसके बाद गवर्नर डैंगलर से कहता है कि हम तुम्हें यहाँ से जाने देंगे, कोई नुकसान नहीं पहुँचाएंगे, लेकिन इसके लिए तुम्हें एक पेपर पे साइन करना होगा जिसमें लिखा है कि तुम अमेरिकन हो और इस वॉर के खिलाफ हो, तुम्हें यहाँ पे जबरदस्ती भेजा गया है और मेरा देश के नेता गरीब देशों का फायदा उठा रहे हैं। अब ये सुनते ही डैंगलर कहता है कि ये सच नहीं है, मैं अपने देश से प्यार करता हूँ और साइन करने से मना कर देता है, जिसके कारण उसे वापस से उन्हीं सोल्जर के हवाले किया जाता है। लेकिन इस बार वो डैंगलर को बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर करते हैं। सबसे पहले भैंस से बांधकर उसे पूरा घसीटते हुए गांव में लेकर आते हैं, जहाँ पे गांव वाले उसे पत्थर मार रहे थे। जिसके बाद उसे पेड़ से उल्टा लटकाया जाता है और उसके चेहरे पर मधुमक्खी का छत्ता लगाया जाता है, जहाँ पे सारी मक्खियाँ उसे काटने लगती है, जिसके कारण वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। लेकिन ये देखते ही उसे निकाल कर सीधा एक छोटे कुएं में डुबाया जाता है और पूरा दिन उसी में रख देते हैं। वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। उसकी हालत बहुत ही ख़राब थी। जब से यहाँ पे लैंड हुआ था उसने कुछ भी खाया नहीं था। अब अगले दिन उसे एक प्रिजन कैंप में लेकर जाते हैं जो जंगल के बीचों बीच था और इसके जैसे ही लोगों को वहाँ पे रखा गया था। अब कैसे तैसे वो वहाँ पे रात गुजारता है और अगले दिन सुबह डैंगलर बाहर आता है, जहाँ पे उसकी मुलाकात दूसरे कैदियों से होती है, जहाँ पे वाईसी, फ्लिस्ट, प्रोसेट नाम के तीन फॉरेनर होते हैं और दो अमेरिकन पायलट जिनका नाम डीबन और मार्टिन था, जो काफ़ी सालों से वहीं पर फंसे हुए थे। ये देखकर डैंगलर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि उसके लोगों ने उन्हें रेस्क्यू करने की कोई भी कोशिश नहीं की, यानी कि वो भी यहाँ पे फंसा रह सकता है। अब वो धीरे धीरे इन सब से बात करने लगता है। यहाँ पे हम देखते हैं बाकी सारे कैदियों की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी, मानो उन्हें खाने ही नहीं दिया गया हो। अब दिन में इन सबको कैंप में घूमने की आज़ादी थी, लेकिन रात में इन्हें एक झोपड़ी में बंद कर दिया जाता था और इनके हाथों को एक दूसरे के हाथों से बांधकर और पैरों को एक लकड़ी के लॉक से बांध दिया करते थे। इन्हें पूरा दिन खाने के लिए बस एक कटोरी राइस दिया जाता था और पीने के लिए ज़्यादा पानी भी नहीं था, क्योंकि ये कैंप ऐसे ही चल रहा था। अब ऐसे ही देखते देखते काफ़ी दिन बीत जाते हैं। यहाँ से भागना काफ़ी मुश्किल था, लेकिन डैंगलर को यहाँ से कैसे भी निकलना था और वो एक दिन सबको मनाता है कि हमें कैसे भी भाग जाना चाहिए और वो एक एक करके सबको मनाने लगता है, लेकिन किसी में भी इतनी एनर्जी नहीं थी और सभी कहते हैं कि बिना पानी के हम जंगल में सरवाइव नहीं कर पाएंगे।
अब डैंगलर एक प्लान बनाते हुए सबको समझाता है कि उन्हें कैसे भी एक बड़ा सा खीला चुराना है, इसीलिए कुछ लोग मान जाते हैं और गार्ड से बात करने लगते हैं। वही डैंगलर इसी मौके का फायदा उठाकर एक दूसरे गार्ड के पास जाता है जो हाइट में छोटा था और काफी फ्रेंडली था, अक्सर इनकी मदद किया करता था और उससे बातों ही बातों में एक बड़ा सा खीला चुरा लेता है। ये देखकर सभी खुश होते हैं। अब रात में डैंगलर उसी खीले को एक चाबी की तरह इस्तेमाल करके सभी के हाथ और पैरों को खोल देता है ताकि वे लोग ठीक से सो पाए। अब इस चमत्कार को देखकर सभी लोग खुश होते हैं और उस पर भरोसा करते हैं कि ये जरूर इन्हें भगा के लेकर जाएगा और सभी लोगों के मन में एक आशा जगती है कि वो शायद अपने परिवार को वापस से देख सकते हैं। अब ये लोग भागने का प्लान तो बनाते हैं, लेकिन उसमें कुछ दिनों का समय था। इसी दरमियान एक दिन यू एस के कुछ फाइटर जेट्स वहां से गुजरते हैं, जिसे देखकर सारे कैदी बाहर आकर जोर जोर से पुकारने लगते हैं, इशारा करने लगते हैं। ये देखकर उन गार्ड्स को काफी गुस्सा आता है और एक गार्ड मार्टिन के पास गोली चलाता है, जिसके कारण उसके सर में काफी चोट आती है और इसी के चलते इन्हें प्लान को पोस्टपोन करना पड़ता है। और ऐसे ही काफ़ी ख़राब कंडीशन में इन्हें काफ़ी दिन गुजरने पड़ते हैं। यहाँ पे सभी डरे हुए थे क्योंकि उन्हें दिन ब दिन काफ़ी टॉर्चर किया जा रहा था, खाना नहीं था, पीना नहीं था और इनकी हालत भी ख़राब हो रही थी। अब एक दिन अचानक से वियतनाम के असली सोल्जर इस जेल में आते हैं और सबकी तलाशी लेने लगते हैं, जहाँ पे एक लेडी ऑफिसर को डैंगलर के पास से उसका शेविंग ग्लास मिलता है, लेकिन डैंगलर उससे काफ़ी फ्लर्ट करने लगता है और वो ग्लास को वापस ले लेता है और बाद में अपने दोस्तों से ही कहने लगता है कि अगर मैं यहाँ पे फंसा नहीं होता तो ये ज़रूर मेरी दोस्त होती। और ऐसे ही हंसी मजाक में इनकी कुछ खुशी के पल बीतते हैं। एक दिन तो ऐसा होता है कि गार्ड के पास से अचानक से गन नीचे गिर जाती है और वो चालू होती है और हर जगह पे अंधाधुंध फायरिंग होने लगती है। सभी लोग डर जाते हैं और आसपास छुपने लगते हैं, लेकिन किसी को भी चोट नहीं आई थी। यहाँ पे डैंगलर एक टेबल के नीचे छुपा हुआ था और तभी उसे कुछ चावल दिखाई देते हैं और उसे एक आइडिया आता है और समझ आता है कि गार्ड जब खाने जाते हैं तब अपने हथियार एक दूसरे जगह पे रख देते हैं। अब यहाँ पे इन्हें खाने पीने के लिए ज्यादा कुछ दिया नहीं जा रहा था, इसलिए डैंगलर वो गिरे हुए चावल अपने पास रख लेता है ताकि कभी उसे अगर भूख लगे तो वो इन्हें बचा कर खा सके। दिन के बाद दिन गुजरते जाते हैं और सभी लोगों की हालत खराब होते जा रही थी। एक दिन डैंगलर अपने झोपड़ी में बैठकर वही चावल गिन रहा था और तभी पीछे से उसके दोस्त आकर उसके लिए हैप्पी बर्थडे गाते हैं, क्योंकि आज डैंगलर का बर्थडे है और उसके दोस्तों को ये बात याद थी। ये देखकर डैंगलर खुशी से रोने लगता है। ऐसी हालत में भी ये लोग एक दूसरे के लिए खड़े थे। डैंगलर फिर सबको अपने प्लान के बारे में बताता है और कहता है कि जब गार्ड्स खाने जाते हैं तब गन्स वहीं पे छोड़ के जाते हैं, जिसे लेकर हम उन गार्ड्स को मारकर वहां से भाग सकते हैं और फिर यू एस हेलीकॉप्टर जब भी आएगा तब हम उन्हें सिग्नल दे सकते हैं। अब ये प्लान सुनकर सभी लोग इसके लिए मान जाते हैं, लेकिन थोड़ी तैयारी बाकी थी, इसीलिए ये लोग फोर्थ ऑफ जुलाई इस डेट को चुनते हैं जो कि एक महीने के बाद था।
जिसके बाद हर एक दिन ये लोग गार्ड्स को स्टडी करते थे, उनका शेड्यूल क्या है, कहाँ पे ये लोग गन रखते हैं और कहाँ जाते हैं। तो वही डैंगलर भी झोपड़ी के नीचे से निकलने का एक रास्ता बनाने लगता है, जिसे बाहर जाकर वो पीछे की फेंस के यहाँ की ज़मीन को खोदने लगता है। अब यहाँ पे कैंप में खाने की कमी होने लगती है, इसीलिए इन कैदियों को कुछ भी खाना या पानी नहीं दिया जाता, इसीलिए सभी लोग काफ़ी कमज़ोर हो गए थे। खाने की कमी के कारण इन्हें एक दिन तो कीड़े दिए जाते हैं खाने के लिए। वही वाइसी एक दिन कुछ गार्ड्स को बात करते हुए सुनता है। वे लोग कैदियों को मारने का प्लान बना रहे थे क्योंकि उनके पास अब और खाना बचा नहीं था। अब ये बात जाकर वो सीधा डैंगलर को बता देता है, जिसके कारण डैंगलर अगले ही दिन भागने का प्लान बनाता है। अब अगली सुबह गार्ड्स के जाने के बाद डैंगलर पहले जाकर सभी की बंदूकें ले लेता है, जिसके बाद ये लोग दो ग्रुप बनाते हैं, जिसमें एक ग्रुप में डैंगलर और मार्टिन था, वही दूसरे ग्रुप में डेब्रन, वाइसी, फ्लिस्ट और प्रोसेट था। और इनका ये प्लान होता है कि दो साइड से जाकर अलग अलग डायरेक्शन में जेल के सारे गार्ड्स पर हमला कर देंगे और उन्हें मारने के बाद खाने का सामान लेकर वहां से भाग जाएंगे। लेकिन जब डैंगलर और मार्टिन वहां पहुंचता है तब दूसरा ग्रुप वहां पे आता ही नहीं है। लेकिन डैंगलर और मार्टिन सही समय पर सारे गार्ड्स को मार देते हैं। लेकिन तभी डैंगलर की नजर उस छोटे गार्ड पे पड़ती है जो उसका काफी अच्छा दोस्त था, इसीलिए वो उसे छोड़ देता है। जिसके बाद डैंगलर और मार्टिन खाने की कुछ चीजें लेकर जेल से इस कैंप से बाहर भागते हैं। लेकिन बाहर जाने के बाद अचानक से उन्हें दूसरा ग्रुप आता है, लेकिन इस दूसरे ग्रुप में चार लोगों के बजाय सिर्फ दो ही लोग थे, डेब्रिन और वाइसी। डेब्रिन के पास एक्स्ट्रा हथियार, जूते और कुछ सामान भी था। और तभी समझ आता है कि इन लोगों ने लोग कम करने के लिए फ्लिस्ट और प्रोसेट को मार दिया है। ये देखकर डैंगलर को काफी गुस्सा आता है और इसीलिए ये दोनों भी ग्रुप अलग अलग डायरेक्शन में ही जाने का डिसाइड करते हैं। जंगल में अचानक घमासान बारिश होने लगती है, जिसके कारण ये लोग एक जगह पे रुकते हैं। अब यहाँ पे डैंगलर अपने बचाए हुए चावल खाने का सोचता है, लेकिन तभी पानी का बहुत ही बड़ा तेज बहाव आ जाता है और सारी चीजें बह जाती है। अब बारिश खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी, इसीलिए ये लोग आगे बढ़ते हैं और काफी चलने के बाद इन्हें एक नदी मिलती है। अब नदी को इन्हें पार करना था, इसीलिए ये लोग लकड़ी का एक राफ्ट बनाते हैं और कैसे तैसे खुद को छुपाते हुए ये लोग नदी से आगे बढ़ने लगते हैं, क्योंकि कहीं से भी इनके ऊपर हमला हो सकता था। लेकिन इनकी राफ्ट एक तेज बहाव में ही फंस जाती है, जिसके कारण इन्हें वापस से किनारे पर आना पड़ता है और तभी इनकी राफ्ट एक झरने में गिरकर तबाह हो जाती है। अब कई और दिन गुजर जाते हैं, ये लोग जंगल से जा ही रहे थे, इन्हें बाहर जाने का कोई भी रास्ता नहीं मिल रहा था। इसी दरमियान इन्हें एक बार एक आदमी मछलियां पकड़ते हुए दिखाई देता है। ये लोग उस आदमी को मारने का सोचते था कि कुछ खाना मिल सके, लेकिन गोली से सोल्जर का ध्यान इनके ऊपर आ सकता है, इसीलिए वो उस आदमी को नहीं मारते। इसके कारण इनके हथियार कोई भी काम के नहीं थे, इसीलिए दोनों भी अपने हथियार फेंक देते हैं ताकि चलने में भी इन्हें थोड़ी आसानी हो।
अब आगे चलने पर इन्हें एक जूता मिलता है जिसे डैंगलर मार्टिन को दे देता है, क्योंकि मार्टिन की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई थी। अब एक दिन जंगल में इन्हें कुछ खाली घर मिलता है जहाँ पे ये दोनों भी आराम करने के लिए रुकते हैं। मार्टिन को बहुत ही ठंड लग रही थी, ऐसा लग रहा था कि, कि कभी भी उसकी जान जा सकती थी। उसी दरमियान वहाँ पे एक यू एस हेलीकॉप्टर आता है जिसे देखकर डैंगलर काफ़ी ज़ोरों ज़ोरों से आवाज़ लगाने लगता है, पर पायलट उसको नहीं देख पाते, जिसके कारण डैंगलर लकड़ी से आग जलाता है और पूरे झोपड़ी को आग लगा देता है। और जब फाइनली हेलीकॉप्टर ने देख लेता है, लेकिन तभी पायलट डैंगलर को दुश्मन का आदमी समझकर उसके ऊपर गोलियां चलाने लगते हैं, लेकिन ये दोनों भी किसी तरह बच जाते हैं। लेकिन इस आग के कारण लोकल लोग इन्हें आकर वापस से पकड़ लेते हैं। अब जो लोकल लोग रहते हैं वो इन अमेरिकन्स को देखकर उन्हें मारने लगते हैं और मार्टिन बहुत ज़्यादा मार खाने के कारण वहीं पे दम तोड़ देता है। ये देखकर डैंगलर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और अपना चाकू निकालकर उन लोकल्स पे हमला करता है। फिर वो मार्टिन के लिए प्रार्थना करता है और बाद में उसके जूते लेकर वहाँ से भाग जाता है। इसके पीछे काफ़ी सारे लोकल लोग भी पड़ते हैं, लेकिन डैंगलर झाड़ियों में छुपने के कारण बच जाता है। अब रात में डैंगलर को काफ़ी भूख लगी थी और काफ़ी थक गया था, जिसके कारण उसे हेल्यूसिनेशन आने लगते हैं। उसे मार्टिन नज़र आता है जो उसे कह रहा था कि तुम भी यहाँ से बच नहीं सकते। दरअसल डैंगलर का दिमाग ही उसे इन चीज़ों से निकलने के लिए ये रास्ता दे रहा था। अब ऐसे ही डैंगलर कुछ दिन वहीं पे गुजारता है, जहाँ पे वो अक्सर लोकल लोगों के बचे हुए खाने को चुराता था। अब ऐसे ही एक दिन सुबह डैंगलर को एक यू एस हेलीकॉप्टर नजर आता है। डैंगलर एक बड़े से पत्ते का इस्तेमाल करता है और फाइनली पायलट का ध्यान उसकी तरफ चला जाता है और वो उसे रेस्क्यू कर लेते हैं। मगर तभी वहाँ पे लोकल्स भी आते हैं, लेकिन अमेरिकन सोल्जर उनके ऊपर गोलियां चला देते हैं। फाइनली डैंगलर रेस्क्यू हो गया था। सबसे पहले उसे के इलाज के लिए उसे हॉस्पिटल भेजा जाता है। अब इनका मिशन सीक्रेट होने के कारण दो सी आई ए ऑफिसर आकर डैंगलर को उसके इस पूरे काम को सीक्रेट रखने के लिए कहते हैं। और जब तक ये वॉर खत्म नहीं होता डैंगलर को वहीं पे रुकना था, जिसके लिए सालों भी जा सकते थे। काफ़ी हफ्ते उसके यहीं पे बीत जाते हैं। अब डैंगलर के साथियों को पता चल गया होता है कि वो जिंदा है और जल्दी ही उसका बर्थडे आता है, जिसके लिए उसके दोस्त उसके लिए केक लेकर आते हैं। अब ये देखकर सी आई ए एजेंट्स उन्हें कुछ समय के लिए अकेला छोड़ देते हैं। और यही मौका देखकर उसके दोस्त उसे एक ट्रॉली में छुपाकर वहां से लेकर जाते हैं, जिसके बाद डैंगलर को एक हेलीकॉप्टर में बिठाकर वापस नेवल शिप में लेकर आते हैं, जहां पे सभी लोग फाइनली डैंगलर को देखकर काफ़ी खुश होते हैं। दरअसल उसने एक साल उस जंगल में बिताया होता है, जो कि काफ़ी मुश्किल समय था इसके लिए। डैंगलर जब वापस आता है तब उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है, एक कान उसका डैमेज हो गया था।
और इसी के एक साल के बाद डैंगलर नेवी से रिटायर्ड होकर ट्रेनी पायलट बनता है। और इसी तरह डैंगलर और उसके जैसे काफ़ी जवानों ने अपने देश के लिए काफ़ी मुश्किल समय दुश्मनों के अड्डे पर बिताया है। और ये कहानी इधर ही ख़त्म होती है। अगर आप यहाँ तक रुके हो तो प्लीज़ एक लाइक देकर जाइए। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में। बाय।